तो दोस्तों कहिए क्या ऐसा हो सकता है कि आपका ये फेवरेट शो अपने रीसिन ट्राइक की वजह से ओफ एर हो जाए क्या वाकई में घुल खान के पास कुछ नया नहीं बचा है अपने दर्शकों को दिखाने के लिए और उन्हीं एंटिटीन करने के लिए क्या आदीद के राजों में उल्ची ओबरॉइस की जिन्दगी दर्शकों को इरिटेट करने लगी है बताईए बताईए आप ही बताईए क्योंकि इस सवाल हमारे दिमाग में शो के कुछ फैंस की ही बतौलत आया है दरसल आज तक हमारे चैनल पर इश्कबास को लेकर फैंस ने सिर्फ पॉजिटिव कमेंट्स ही किये हैं यानि कि वो कमेंट्स जो शो मेकर्स के लिए सिर्फ प्यार भरा पैगाम लाते थे मगर ये क्या दोस्तो शो के इस ट्रैक के बाद तो मानो फैंस बिलकुल ही रूट गए हैं और लगातार गुल खान से ये गुहार लगा रही हैं कि या तो शो को किसी अच्छे से मोड पदला कर खत्म कर दिया जाए या फिर शो में वो कुछ ऐसा लेकर आएं जो बोरिंग या फिर घिसा पिटा ट्रैक बिलकुल ना हो ताके से इन कहानी से इरिटेट हो चुके दर्शकों को कुछ मजा आए और कुछ नया एंटर्टेनिंग सा देखने को मिले 12 दर्शकों को कोई डमांड तो भई गलत नहीं है लेकिन क्या गुल खान के पास कोई ऐसा कंटेंट है अभिहाल फिलाहन में ही उन्होंने अपना शो इस प्यार को क्या नाम दूम बंद कर दिया है और उसके बाद अब इश्कबास पर ये मंडराते खत्रे के बाद अल्गुल खान के लिए कोई अच्छा संकेत लेकर नहीं आ रहे है खेर आपको एक और चीज याद दिला देते हैं किससे पहले जी टीवी पर उनका एक शो आता था जिसका नाम था कुबूल है कुपूल है में भी कुछ ऐसा ही हुआ था वहां भी शुरुवात में मिली शो को बहुत अच्छी टी आरपी लोगों ने शो को खूब पसंद किया लेकिन धीरे धीरे शो आगे बढ़ा और फिर शो के कुछ ट्रैक्स की वजह से लोगों ने उसे पसंद करना बन कर दिया और फिर शो हो गया ओफ एर अब देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा कि इस बार इश्कबाज के साथ तो कुछ ऐसा नहीं हो जाएगा और अगर ऐसा होता है तो क्या करेंगी गुल मैड देंगे और कितना भी घिसा पिटा ट्रैक बार बार देखेंगे टॉप नियूस के लिए काजल की रिपोर्ट